INSTEIN ने क्या कहा? Nonsense said EINSTEIN, it proves everything. EINSTEIN ने कहा कि नॉनसेंस, यानी कि यहाँ पर सेंस नॉनसेंस का क्या है कि इडियट, बेवकूफ हो तुम। इट प्रूव्स एवरीथिंग, इससे हर चीज साबित होती है। क्या साबित होता है इससे? EINSTEIN क्या साबित करना चाहते थे? बीच में डियर स्टूडेंट्स मैं आपको बताता चलूं कि यहाँ पर जो राइटर हैं, अ, वो इसका जो एक्सट्रैक्शन है, इसका जो निचोड़ है, या इससे जो हमें टीचिंग मिलती है, अ, chapter से, वो ये टीचिंग मिलती है डियर स्टूडेंट्स के एक तरफ तो EINSTEIN बहुत बड़े साइंटिस्ट थे, he was, he was a greatest scientist one side, and the other side he was a greatest teacher, और दूसरी तरफ वो एक बहुत बड़े टीचर भी थे। तो यहाँ पे वो टीच करने की कोशिश कर रहे हैं एक चिल्ड, एक बच्चे को, एक लड़के को। अ, तो यहाँ पर उन्होंने क्या कहा, डू EINSTEIN ने अब कहा, do you remember your first arithmetic lesson in school? क्या तुम्हें याद है जब पहली बार तुमने अर्थमेटिक का लेसन, अंकगणित का लेसन अपने स्कूल में पढ़ा था? Suppose at your very first contact with numbers, मान लो कि प-, अभी जस्ट तुम नंबर, अ, से नोन हुए हो, ये नंबर के बारे में तुम्हें पता चला है। Your teacher had ordered you to work out a problem in say long division और फ्रैक्शन। अभी तुम्हें नंबर के बारे में पता चला है और आपके टीचर ने कहा कि आपके टीचर ने आपको एक बड़ी प्रॉब्लम दे दी डिवीजन की और फ्रैक्शंस की। Could you have done it? क्या तुम ये कर सकोगे? नो, ऑफ कोर्स नॉट। और उन्होंने जवाब दिया कि नहीं, तुम ये नहीं कर सकोगे या नहीं कर सकते। Exactly, it's like, like learning maths. बिल्कुल इसी तरह से ये मैथ्स जिसे हम लर्न करते हैं, सीखते हैं, इसी तरह से ये है। म्यूजिक का मैटर भी इसी तरह से है, या किसी भी चीज को सीखने का मैटर भी इसी तरह से है कि जब तक हम उसके बेसिक को नहीं सीखेंगे तब तक हम आगे की चीजों को नहीं सीख पाएँगे। डियर स्टूडेंट्स, ये तो मैं अपनी तरफ से कह रहा हूं। You have to learn addition and subtraction in order to do multiplication and division. अब ये कह रहे हैं कि अगर आप मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन करना चाहते हैं तो सबसे पहले क्या सीखना पड़ेगा आपको? सबसे पहले आपको एडिशन और सब्ट्रैक्शन सीखना पड़ेगा, उसके बाद ही आप मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन कर सकते हैं। EINSTEIN अब उनसे बात कर रहे हैं। Now I am playing something a little more advanced. अब EINSTEIN ने कहा कि अब मैं कुछ, ये जो मैंने चीजें सुनाई आपको, इसके बाद मैं कुछ थोड़ा सा एडवांस, अ, प्ले करने जा रहा हूँ या प्ले कर रहा हूँ, चला रहा हूँ, इसको सुनना तुम। It was the It was the Trumpeter by John McCormack. Sing that back. और EINSTEIN ने कहा कि ये, अ, ट्रम्पेट कहते हैं बाजा, वो बैंड में जो होता है बड़ा सा बाजा डियर स्टूडेंट्स, तो उन्होंने कहा कि ये जॉन मैक के, अ, द्वारा बजाया जा रहा है और ये एक ट्रम्पेटर की आवाज है। सिंग दैट बैक, इसके पीछे पीछे गाओ या, अ, इसके पीछे पीछे कहो, बोलो। ही ऑर्डर्ड, उसने ऑर्डर किया, EINSTEIN ने हुक्म दिया। And we went on from one level to a higher level until he was playing just music without words. और क्या हुआ कि हम, अ, जीरो लेवल से या पहले लेवल से हायर लेवल की तरफ जा रहे थे, यानी नीचे से ऊपर की तरफ जा रहे थे। He was playing just music without words. और कब तक ऐसा होता रहा? अब EINSTEIN लास्ट में आके अब वो वर्ड्स हटा के और बिना वर्ड्स की जो है म्यूजिक को प्ले करने लगे। गाने नहीं थे उसमें, सिर्फ म्यूजिक थी। I was amazed that this great man was paying complete attention to me so that I could learn something new. मुझे बड़ी हैरानी थी, मैं बहुत हैरान था, अमेज्ड था कि ये जो महान आदमी है, पूरी इसकी, ये मेरे ऊपर पूरी अटेंशन अपनी पे पूरा ध्यान मेरे ऊपर लगाए हुए ताकि मैं कुछ नया सीख सकूँ। It was as if I was the most important person in his world. और वो मुझे ऐसे सीरियसली ले रहे थे जैसे उनकी दुनिया में मैं बहुत अहमियत रखने वाला पर्सन हूँ, बहुत ही उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण पर्सन हूँ। Suddenly he got up and turned off the gramophone. अचानक से वो खड़े हो गए और उन्होंने ग्रामोफोन को बंद कर दिया। Now young man, he said, we are ready to listen to Bach. और उन्होंने कहा कि यंग मैन, अब हम तैयार हैं बैक को सुनने के लिए। We went down and sat, sat in the hall. Just allow yourself to listen, he said. हम नीचे गए और हॉल में जाकर बैठ गए और उन्होंने, EINSTEIN ने मुझसे कहा कि अब सिर्फ सुनो, अपने आप को सुनने के लिए परमिशन दो, सिर्फ सुनो। That is all there is to it. That is all there is to it. और सिर्फ इसको सुनो, इसका मतलब यह है। I have heard that piece many times since that day. और वो जो बैक का म्यूजिक, क्लासिकल म्यूजिक चल रहा था, उसके बाद से मैंने उस पीस को, उस टुकड़े को उसके बाद से बहुत बार सुना। But I am never alone, लेकिन मैं कभी भी अकेला नहीं होता हूँ जब मैं उस म्यूजिक को सुनता हूँ। I am sitting beside a small man with a shock of untidy hair and a pipe in his mouth.
यहाँ पर नैरेटर ये कह रहे हैं कि जब भी मैं उस म्यूजिक को सुनता हूँ, वो इतना ज़बरदस्त उन्होंने लेसन पढ़ाया था मुझे, लेसन दिया था वहां पर उस उस डिनर के मौके पर कि उन्होंने मुझे ये किस तरह से चीज़ को सीखा जाता है ये बता दिया। तो जब भी मैं उसको सुनता हूं तो मैं अकेला नहीं होता हूं, बल्कि मुझे ऐसा महसूस होता है, यहाँ पर ये कहना चाह रहे हैं नैरेटर, मुझे ऐसा महसूस होता है कि INSTEIN मेरे पास बैठे हुए हैं, उनके अनटाइडी हेयर हैं और उनके मुंह में पाइप है, सिगार है। He has eyes that are unusually warm, और उनकी जो आंखें हैं उनमें अनयूजुअली कहते हैं यानी कि ऐसी गर्माहट या ऐसा जोश किसी की आंखों में नजर नहीं आता जैसा कि उनकी आंखों में जोश या गर्माहट नजर आती है। When the concert ended, I too was able to clap sincerely. और जब वो कंसर्ट म्यूजिकल प्रोग्राम खत्म हुआ डियर स्टूडेंट्स, तो नरेटर कह रहे हैं कि वाकई में दिल से तालियां बजा रहा था। Our hostess came towards us, we both stood up. I am so sorry Doctor Einstein, she said, giving me a cold look, that you missed so much. जो हमारी होस्टेस थी, मेजबान, वो लेडी जो थी, वो हमारे पास आई, हमारी तरफ आई। हम दोनों उठ के खड़े हो गए, INSTEIN और नैरेटर दोनों उठ के खड़े हो गए। और उन उस लेडी ने कहा, I am so sorry Doctor Einstein, मैं आपसे माफी चाहती हूं। और उन्होंने मेरी तरफ नाराजगी से, कोल्ड लुक कहते हैं हल्की सी नाराजगी से देखा और कहा कि that you missed so much, और कहा कि तुम आपने, मैं इसलिए माफी चाहती हूं कि आपने काफी प्रोग्राम मिस कर दिया, आपका काफी प्रोग्राम मिस हो गया। I am sorry too, he said, my young friend here and I, however, were engaged in the greatest activity of which a human being is capable. Doctor Einstein ने पलटकर जवाब दिया, ये कहा कि मेजबान से, उन लेडी से कि मैं, मैं भी आपसे माफी चाहता हूं, असल में मैं और मेरा यंग फ्रेंड जो है, हम लोग एक ऐसी एक्टिविटी में मशगूल थे, ऐसे काम में मशगूल थे, which a human being is capable, जिसके जरिए से ह्यूमन, ह्यूमन बीइंग जो है, इंसान जो है, वो किसी काबिल बनता है, कुछ सीखता है ऐसे काम में, क्योंकि वो लर्निंग प्रोसेस में बिजी थे, इंगेज थे। She looked puzzled, really, she said, and what is that? वो बड़ी हैरानी से, वो बड़ी हैरान नजर आने लगी और ये कहा उन्होंने, मेजबान ने, लेडी ने, कि अच्छा सचमुच आप ऐसे काम में मशगूल थे, एंड what is that, और वो काम क्या था जिसमें आप मशगूल थे। Einstein smiled and put his arm across my shoulders, opening up the frontiers of beauty. Einstein मुस्कुराए और उन्होंने मेरे गले में हाथ डालकर ये कहा कि हम खूबसूरती के दरवाजे खोलने में मशगूल थे। डियर स्टूडेंट्स, खूबसूरती के दरवाजों से मतलब यही है कि हम कुछ नई चीजें सीखने में मशगूल थे, बिजी थे। ओके डियर स्टूडेंट्स, ये यहाँ पर कंप्लीट हो गया। और इस chapter के कंप्लीट होने के बाद मैंने इस बार से ये सोचा है, I thought this, कि मैं इंशाल्लाह वर्ड्स मीनिंग भी कराऊंगा इस chapter के आपको और क्वेश्चन आंसर्स भी कराऊंगा, ठीक है। और भी कुछ अगर इसमें ऐसी कोई मुझे डिफ़िकल्टी ग्रामर के एतबार से नज़र आई तो मैं उसको भी कराने की कोशिश करूंगा। Okay, thank you.